Good morning class 8 आज हम लोग अमर भारती पाठ्य खुस्तक पे नफ्रत के बारूद नामक कविता को पढ़ेंगे नफ्रत की बारूद नामक कविता के कभी का नाम गोपाल दास मीरज है जिनका जन्म चार जन्वरी 1925 इस्री में हुआ और उनकी मित्की पुर्णी जुलाई 2018 इस्री में हुआ प्रस्तुत पंक्ती में कभी कह रहे हैं यह नफ्रत की बारूद ना बिखराओ साथी यह युद्धो का जहरीला नारा बंद करो जो प्यार की जोरी सेफों में हैं तडप रहा उसके बंधन खोलो उसको सच्छन्द करो यहां पे कभी नफ्रत को खत्म करके जो आपसी भाईचारा होता है उसे बढ़ाने की बात बोल रहे हैं या जो सामप्रदाइक दंगे होते हैं धर्म के नाम पे लोग एक दूसरे को एक दूसरे से लड़ते हैं या फिर राजनेती में लोग अपने फाइदे के लिए दूसरे लोगों को एक दूसरे से लड़वाते हैं धान में दंगे करवाते हैं तो यहां पे कभी उन सब को खत्म करके भाईचारा की बात बोल रहे हैं यह जो नफरत की बारूद है उसे मत बिखराओ साथियो और यह जो नफरत में हम युद्ध करते हैं लोगों से जगड़ा करते हैं इसका जो जहरीला नारा है इसे भी बंद करो और जो प्यार जो हम आपसी प्रेम हैं भाईचारा है जो की तिजोरी और सेपों में तरप रह है बाहर निकलने के लिए उसके बंधन को खोलो और उसे स्वच्छन्द करो स्वच्छन्द मतलब होता है आजाद करो और उस प्यार की भावना को उस भाईचारे की भावना होको आजाद करो और यह जो नफरत की जो भावना है उसे खत्म करो इन प्रस्तुत पंक्तियों की आप लोग 100 विश्दार व्याख्या करें Thank you बच्चों अब आप लोग मुझे अपना homework नीचे दिये गए email address पे अगले दिन दोपहर एक बच कर 40 मिजट के अंदर send करोगे